हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे होंगे? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे, मेरी तरह ही स्वस्थ भी होंगे। तो भाई आज का सेशन आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं इस पर हम बिल्कुल चर्चा करेंगे, क्योंकि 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 ये हमारा जो लेक्चर होने वाला है सबसे लास्ट यूनिट का होने वाला है और सबसे लास्ट यूनिट में बच्चों आपको क्या चीज़ें देखनी है इस पर हम बात करेंगे। क्योंकि हमको पता है कि हमारे पांचवें यूनिट से एक अंक के प्रश्न और तीन अंक के प्रश्नों के बहुत सारे आने वाले हैं, ठीक है। सीधा सीधा तीन अंक वाले प्रश्न बहुत से पूछने वाले हैं और एक अंक वाले प्रश्नों के ऊपर हम बात कर चुके हैं। तो मेरे महान विद्यार्थियों, आगे के मेरे लाल हरे पले नीले, तो आज आप लोग को क्या दिखना है बता लो। मेरे पीले इधर ध्यान देना, आज के लेक्चर में पहले तो आप सुनो। अब ये वाला आपको तो याद ही होगा, देख भाई, है ना, देख भाई इतना सा नहीं पढ़ा और एग्जाम्स आ गया रे। तो भाई साहब क्यों नहीं पढ़ते हो? टाइम आता है तभी पढ़ोगे क्या? अभी पढ़ो, आज टाइम है आपके पास, अभी सिर्फ और सिर्फ पढ़ने का टाइम है। मोबाइल में हेलो ये करने का टाइम नहीं है। बिल्कुल आते हैं हम अपने टॉपिक के ऊपर आने वाले हैं, तो फिर आप लोग मेरे साथ फटाफट के सेशन में मिशन 2023 में जो है मेरे साथ बिल्कुल एकदम जुड़े रहो, ठीक है। और लोगों को भेजो, आपके फ्रेंड सर्कल को भेजो, क्योंकि बेचारे बच्चों को भी नीड है, सब लोग पढ़ना चाहते हैं लेकिन सही डायरेक्शन ना मिलने की वजह से वो लोग पढ़ नहीं पाते। बुक में इतने सारे क्वेश्चन आंसर दिए हैं, इतने सारे लंबे लंबे आंसर दिए, आप नहीं लिख पाओगे कि कैसे लिखना है, पैटर्न कैसा है। तो मैं यहाँ शॉर्ट ट्रिक भी बताते जा रही हूँ कि तरीका कैसा है लिखने का। आप कितना लिखोगे तो आपके थ्री मार्क्स आते हैं, कितने मार्क्स लिखोगे तो फाइव मार्क्स आएंगे। इस तरीके से हम पढ़ते रहेंगे तो हमारा फटाफट का सेशन खत्म होगा और सत्तर में सत्तर नंबर आपका कहीं नहीं गया। चलो राइटिंग एक आध लोगों का खराब खराब वराब होगा तो अड़सठ उनहत्तर तो मिल ही जाएगा, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं Unit फाइव में तीन अंक के प्रश्नों के ऊपर। तो हमारा तीन अंक का प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर साल इससे क्वेश्चन आते हैं। अब ये चीज याद रखना, जब भी मैं तीन अंक के प्रश्नों की बात करूं तो हमेशा याद रखोगे वो हर साल हर साल चेंज नहीं होगा, रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं। भले हो सकते हैं कि पिछले साल जो आया हो इस साल ना आए, पिछले के पिछले साल आया हो वो इस साल ना आए, लेकिन दो तीन साल के पहले वाले जो क्वेश्चन है वो इसमें आने के चांसेस ज़्यादा संभावनाएं होती है। तो इस पर हम पूरी बात करेंगे, कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या क्या आता है, इस पर मैं पूरा फोकस करूंगी, तो आप मेरे साथ अभी देखते रहोगे महानो। चलो पहला आते हैं तीन अंक के प्रश्नों पर, जीव एवं समष्टि जो है हमारा तेरहवां अध्याय है। पारिस्थितिक तंत्र है, तंत्र का सिस्टम है, तो जाल है, ये पूरा हम इसमें पढ़ेंगे, बिल्कुल फोकस करेंगे। जैव विविधता एवं उनके संरक्षण, जीवों को संरक्षित कैसे रखा जाएगा उस पर भी हम बात करेंगे। जो चीज आप घूम चुके हो अभी बताऊंगी क्या है।
पर्यावरणीय मुद्दों के ऊपर भी हम बात करें, ये प्रदूषण वो प्रदूषण, आजकल तो धां धां वाला आजकल गाड़ी, पता नहीं क्या गाड़ी आज एकदम ब्रर करके जो आवाज आता है, पॉप पॉप करके एक तो वो आवाज आता है ना, वैसा वाला भी आजकल सुन रही थी मैं, आज जाओगे तो आसपास में यही सुनाई देता है, ठीक है। तो पर्यावरण को प्रदूषण, जो पर्यावरण में प्रदूषण कैसे हो रहा है इस पर भी हम बात करेंगे, कैसे हम पर्यावरण को बचाते हैं इस पर भी हम बात करेंगे। तो ये सारे टॉपिक्स जो है आपके चैप्टर में है और हमारा आज का प्रश्न स्टार्ट होता है अब, ठीक है। ज्यादा लेक्चर हो गया क्या? कोई दिक्कत नहीं, आप सुन लो, क्या दिक्कत है। चलो आज सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, पहला प्रश्न हमारे स्क्रीन पर है और क्या है पहले पढ़ लो। उत्पादक और उपभोक्ता में कोई तीन है, एकदम चुटकी में बच्चों वाला है, एकदम नन्ना मुन्ना राही बता देगा, ऐसा वाला क्वेश्चन है। उत्पादक उपभोक्ता क्या है भाई साहब, तीन अंतर अपने अपने से आप लिखो आंसर, अपने से लिखो, ठीक है। सबसे पहले तो आप जान लो भाई साहब उत्पादक, हम लोग छठवीं से पढ़ रहे हैं, उत्पादक छठवीं से पढ़ा हुआ चीज है, क्या नया है क्या? लेकिन बच्चे फिर भी भोंदू राम हो गए हैं, लिख नहीं पा रहे हैं। पता नहीं दो साल कोरोना ने कैसा इनको जकड़ लिया है कि बोल नहीं पाते अच्छे से, लिख नहीं पा रहे हैं। तो उत्पादक भाई साहब आप याद रखोगे, देखो प्रश्न पूछा है कोई तीन अंतर, क्योंकि प्रश्न में ही लिखा है तीन अंक का प्रश्न है ये, ठीक है। कितने अंक का? तीन अंक का प्रश्न होता है, इसलिए यहाँ पर आपको तीन डिफरेंस लिख करके खत्म करना है, तीन नंबर आपको कहीं नहीं गया। अब होता क्या है पहले सुनते हैं। उत्पादक और उपभोक्ता, सबसे पहले ध्यान दो, उत्पादक और उपभोक्ता की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे, अरे हमने तो पेज, हाँ चलो एक तो पेज दिख गया। चलो उत्पादक की हम बात करें तो ये रहा हमारा उत्पादक, कहाँ है भाई साहब? ग्रीन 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 प्लांट, हाँ चलो ये हमारा क्या है? उत्पादक। उत्पादक का मतलब होता है हरे पेड़ पौधे, ग्रीन घास। घास की हम बात करें जो ग्रीन होता है, जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बनाने वाले, उसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं? हम कहते हैं उसे उत्पादक कहते हैं। मेरे राइटिंग पे मत जाना भाई, थोड़ी खराब है तो क्या हुआ, समझ आ रहा, समझ आना चाहिए आपको, बस इतना ही काफी है, ठीक है। उत्पादक, उत्पादक कैसे हो गए? हरे पेड़ पौधे, जितने भी हरे पेड़ पौधे होते हैं, green plant, all green plant जो होते हैं वो कहलाते हैं आपके क्या? प्रोड्यूसर कहलाते हैं, यानी कि उत्पादक कहलाते हैं। ये उत्पादक मतलब सीधा सीधा ये हो गया जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर ना होने वाले, अपना भोजन वो खुद बनाएगा। समझ आ रहा है? अब किसकी उपस्थिति में अपना भोजन, अच्छा एक बात बताओ, आप देखे होंगे आसपास आपके पेड़ पौधे होते हैं, आ, वो देखे होंगे क्या आप लोग से खाना वाना मांगने आते हैं क्या, या फिर कुत्ते बिल्ली से खाना लेते हैं क्या? ऐसा हुआ है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये जो बेचारे पेड़ पौधे होते हैं, ऑल ग्रीन प्लांट्स होते हैं, वो सनलाइट यानी कि सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में ही अपना भोजन बनाते हैं। ये हमारा सूरज है, ठीक है, सूरज है, और ये हमारा सूर्य जो होता है यानी कि सनलाइट जो होता है, इसी सनलाइट की उपस्थिति में ये प्लांट जो होते हैं अपना भोजन बना लेते हैं, ठीक है। तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स होंगे वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। दिस इज उत्पादक, क्या है, प्रोड्यूसर, ठीक है, प्रोड्यूस करने वाले, ठीक। अब एक चीज और याद रखो कि हमने तो देखा उत्पादक क्या होते हैं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं, बिल्कुल बनाते हैं, लेकिन क्या, क्या हम उत्पादक को ये कहें कि ये क्या मांसाहारी होता है? नहीं, ये बिल्कुल मांस पसंद नहीं खाता, किसी भी मांस मछली का सेवन ये नहीं करते। सीधी सीधी बात है, ये सिर्फ सूर्य को लेगा, सूर्य के प्रकाश को ग्रहण करेगा, अपना भोजन बना देता है। अगर आपने ग्यारहवीं में पढ़ा होगा तो आप लोगों को याद होगा, पत्तियों में, प-, पौधे की पत्तियों में यानी कि क्लोरोफिल उपस्थित होता है, और इस क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण ही सूर्य के प्रकाश में पौधे अपना भोजन स्वयं से बना लेते हैं, ठीक है। चलो आगे देखें, दूसरा जो आता है जिसको हम कहते हैं क्या, क्या कहते हैं भाई साहब, उपभोक्ता। अब उपभोक्ता क्या है? ऐसे जीव जंतु, ऐसे जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए किस पर निर्भर होगा भाई साहब, इसी ऊपर तो निर्भर होगा, और किस पर निर्भर होगा? उत्पादक पर निर्भर होने वाले। अच्छा ये भी याद रखना, क्या सिर्फ और सिर्फ उपभोक्ता उत्पादक का ही सेवन करते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसीलिए यहाँ पर उपभोक्ता की तीन कैटेगरी होती है, प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, ये हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता, और तीसरा है तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है। उत्पादक हो गया, ये क्या है, उपभोक्ता। तो उपभोक्ता की कितनी श्रेणी आ गई? तीन भाई साहब, तीन आ गई है, तीन। पहला प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है। तो जो हमारे प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, जो हमारे प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वो तो सीधे ग्रीन प्लांट्स पर डिपेंडेंट है। समझ आ रहा है? जो प्राथमिक उपभोक्ता होगा वो किस पर डिपेंड है? सीधे उत्पादक पर। अच्छा क्या बोल रही हूँ, नहीं समझ आ रहा है। उपभोक्ता का मतलब तो समझ आ रहा होगा, कंज्यूम करने वाले, ठीक है। अपने भोजन के लिए दूसरों के ऊपर, दूसरा क्या है, दूसरा कुछ भी हो सकता है, चाहे वो ग्रीन प्लांट हो, चाहे वो कोई भी जीव जंतु हो, उस पर निर्भर होने वाले, दूसरे जीवों पर निर्भर होने वाले को हम कहते हैं उपभोक्ता कहते हैं। और ये उपभोक्ता की तीन कैटेगरी पाई जाती है, श्रेणी पाई जाती है।
प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो प्राथमिक उपभोक्ता किसको बोलेंगे बेटा? प्राथमिक उपभोक्ता ऐसे उपभोक्ता को बोलेंगे जो शाकाहारी होते हैं, उत्पादक पर हरे पेड़ पौधों को सेवन करने वाले, इसको हम कहते हैं प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। अब द्वितीयक क्या हो गया? द्वितीयक उपभोक्ता ऐसे उपभोक्ता होंगे जो शाकाहारी को खाएंगे, अर्थात ये मांसाहारी हो जाएंगे। समझ आ रहा है? जैसे मान लो जाए एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे मान लो जाए ये है क्या, खरगोश। खरगोश क्या खाता है बच्चा? खरगोश खा लेता है क्या? आपके ग्रीन प्लांट्स को खाता है। खरगोश किसको खाएगा बेचारा? ग्रीन प्लांट्स। अभी डायग्राम दिखा दूंगी, देख लेना आप लोग, घास को ही खाता है ना वो, तो ग्रीन प्लांट्स को ही खा लेता है, सिर्फ घास नहीं बेचारा, हरे पेड़ पौधे कुछ भी खा लेता है, ठीक है। तो खरगोश क्या हुआ? प्राथमिक उपभोक्ता हुआ। अब मुझे बताओ खरगोश को कौन खा लेगा? द्वितीयक उपभोक्ता खाएगा। तो खरगोश को खाने वाले कौन हो गए बच्चों? कोई भी बता सकते हो। मान लो जाए हम बात करें भेड़िया, ठीक है, खरगोश को खाने वाला कौन हो गया द्वितीयक उपभोक्ता में? भेड़िया। तो भेड़िया क्या हो गया भाई? द्वितीयक उपभोक्ता हो गया, जो किसको खा रहा है? प्राथमिक उपभोक्ता को खा रहा है, खरगोश को खा लेता है। फिर आते हैं हमारा तृतीयक उपभोक्ता। तृतीयक उपभोक्ता में मान सकते हैं हम शेर को मान सकते हैं, बिल्कुल टाइगर, शेर, ठीक है। तो शेर जो हो गया, चीता हो गया, ये सारे किस में आए? तृतीयक उपभोक्ता में आए। तो तृतीयक उपभोक्ता किसको खाएगा बच्चा? ये खा लेगा किसको? द्वितीयक को खा लेता है। समझ आ रहा है? और एक होता है सर्वाहारी या सर्वश्रेष्ठ उपभोक्ता, जिसमें मनुष्य भी आ जाते हैं। मनुष्य क्यों? क्योंकि वो शाकाहारी भी होता है और मांसाहारी भी होता है। तो हम किस में आते हैं? हम कि हमारी बात करो चाहे कुत्ते, अब मुझे कुत्ता नहीं बोल देना, हमारी बात करो, ह्यूमन बीइंग की बात करो, चाहे हम कुत्ते की बात करें, ये दोनों किस में आ गए? ये सर्वाहारी में आ गए। क्योंकि कुत्ते को हम पालते हैं कि नहीं पालते? घर में चावल दे दो तो चावल खा लेगा, है ना, सब्जी दे तो सब्जी खा लेता है। लेकिन जैसे मांस मछली रहा तो मतलब मुंह में पानी आ जाता है उनके, पता नहीं एकदम लार टपकने लग जाता है, ठीक है, तो वो मांसाहारी भी हो जाता है। तो इस तरह से आप देख रहे हो उत्पादक और उपभोक्ता में क्या बेसिक डिफरेंस समझ आ रहा है, ठीक है। तो आई होप समझ आ गया होगा कि उत्पादक क्या होता है, उपभोक्ता क्या होता है। तो दोनों में अंतर पूछा था तो अंतर आप लिख सकते हो। मान लो जैसे को पूछ दिया उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक क्या होता है, तो अपघटक किसको बोलते हैं? तो अपघटक जो होते हैं मृत सड़े गले पदार्थों। तीसरा क्या होगा? थर्ड जो आता है जिसको हम कहते हैं अपघटक। इसको भी सुन ले रहो। मान लो जाए अगर पूछ ही दिया अपघटक के बारे में तो क्या बोलोगे? अपघटक, अपघटक क्या होगा? जीवाणु, कवक जो होते हैं, ठीक है, जीवाणु हो गया, कवक जो हो गया, जो मृत सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। जीवाणु कवक ऐसे ही जीव हैं जो मृत सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? अपघटक, डीकम्पोज कर देते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे? अपघटक कहते हैं। समझ आ गया क्या होता है उत्पादक, क्या होता है उपभोक्ता और क्या होता है अपघटक। अभी का डायग्राम देखेंगे, काठो तंत्र को पढ़ाएंगे तो फिर आपके दिमाग में तो यूं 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 करके चला ही जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। कहाँ गया हमारा टॉपिक? चलिए आते हैं हम वापिस से हमारे टॉपिक पर। तो बेटा क्या लिखा है देखो, तो एक बात बताओ मुझे, हरे पेड़ पौधे जो होते हैं चूंकि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो क्या हम उसको क्या कहेंगे बताओ? आप लोग खुद ही बताओ, स्वपोषी कहेंगे परपोषी कहेंगे? कमेंट में जरूर लिखो, स्वपोषी कहेंगे कि परपोषी कहेंगे, ठीक है। तो मुझे समझ आ ही गया होगा और आप लोग बहुत इंटेलिजेंट लग रहे हो, आप लोग को भी समझ आ गया होगा कि प्लांट्स आर स्वपोषी। प्लांट्स कैसे होते हैं? ऑटोट्रॉपिक होते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाने वाले होते हैं, ठीक है। तो देखो भाई साहब क्या क्या लिखा है यहाँ पर पढ़ते हैं। अंतर में आपको जो पूछा वो लिखो। मैं ऐसे चार अंतर लिखी हूँ, आपको पूछा है तीन, तो आप तीन लिख के खत्म कर दो, ठीक है। ऐसे जीव जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भौतिक पर्यावरण से अपना भोजन, भौतिक पर्यावरण मतलब क्या हुआ? प्रकाश से ताप, ऊपर लाइट जो पड़ रही है, है ना, वर्षा, इनसे अपना भोजन बनाते हैं, तो उन्हें हम क्या बोलेंगे? उत्पादक कहते हैं। लेकिन प-, उपभोक्ता की बात करें तो ऐसे जीव जो अपने भोजन के लिए किस पर निर्भर है? दूसरे जीवों पर, तो किस क्या बोलेंगे हम उसको? उपभोक्ता कहते हैं। नेक्स्ट क्या लिखा है? हरे पौधे व जीवाणु उत्पादक जीव में आते। देखो कुछ जीवाणु ऐसे होते हैं जो उत्पादक का कार्य करते हैं, ठीक है, और हरे पौधे तो सारे आते हैं, एग्जाम्पल में लिख सकते हो, तो इसमें सारे जंतु आ जाएंगे। भाई साहब जितने जंतु होंगे, एनिमल होंगे, वो किसमें आएंगे? उपभोक्ता। थर्ड क्या लिखा है? ये स्वपोषी होते हैं, तो ये परपोषी होगा, सीधी सीधी बात है। ये उत्पादक और सौर ऊर्जा की सहायता से अपना भोजन यानी कि खुद बना लेते हैं, लेकिन ये क्या करते हैं? शाकाहारी मांसाहारी दोनों होते हैं, तो ये क्या करते हैं? अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते और चेंज होते रहते हैं। तो इतना लिख के खत्म कर दो। और क्या लिखा है? चलो नेक्स्ट प्रश्न। अरे बाप रे, ये क्या आ गया? इसी को डायग्राम को दिखा रही थी मैं, ठीक है, डरो मत, शेर है, खा नहीं लेगा, मैं मुझे देख के डर लग रहा है, पता नहीं भाग ना जाऊं, ठीक है। तो ये जितने भी ग्रीन प्लांट है, ये क्या है? हरे पेड़ पौधे हैं, और ये सारे हरे पेड़ पौधे क्या है भाई साहब? उत्पादक कहलाते हैं। क्या है? उत्पादक कहलाते हैं। और ये जितने जीव दिख रहे हैं बेचारे शाकाहारी, खरगोश कितने कुच्चू मुच्चू दिख रहे हैं ना, एकदम कुच्चू पुच्चू है मेरा, ये कुच्चू पुच्चू है ना। तो ये जितने भी खरगोश हो गए, शेर हो गए, कुत्ते हो गए, सारे के सारे क्या आ गए? उपभोक्ता में आ जाते हैं, हमारे चुन्नू मुन्नू है ना। चलो आगे देखते हैं हमारे चुन्नू मुन्नू के आगे क्या है। दूसरा प्रश्न आ गया, बहुत इजी, बहुत इजी, बहुत ज्यादा इजी प्रश्न आया है। छत्तीसगढ़ के 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है और पूछा ये गया है कि तालाब पारिस्थितिक तंत्र। अच्छा एक चीज और, जब भी पारिस्थितिक तंत्र की बात होती है, इकोसिस्टम की बात होती है, वातावरण का जीवों के साथ और जीवों का वातावरण के साथ क्या होता है, इंटरेक्शन होता है, अंतर संबंध होते हैं। पहले तो ये समझो पारिस्थितिक का क्या मतलब है, पारिस्थितिक तंत्र का क्या मतलब होता है। जीवों का वातावरण के साथ, जीवों का वातावरण के साथ, वातावरण का जीवों के साथ क्या होता है, अंतर संबंधित होते हैं, इंटरेक्शन होता है इन दोनों के बीच, जीवों का वातावरण के साथ और वातावरण का जीवों के साथ अंतर संबंधित होते हैं। तब हम इसको क्या बोलते हैं बेटा, पारिस्थितिक तंत्र, है ना। और ये क्या करेंगे, जीव जो होते वातावरण के साथ और वातावरण जीव के साथ अंतर संबंधित होते हैं और एक सिस्टम का निर्माण कर देते हैं और उसी को हम क्या कहते हैं बेटा, पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। इतना क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। चलो, मुझे पता है इंटेलिजेंट बच्चों सब समझ ही गए हो गए, ठीक है। कमेंट जरूर करिए आप लोग, कमेंट करते तो मुझे लगता है हाँ बच्चे मेरा वीडियो देख रहे हैं और ज़्यादा मतलब लग रहा है कि हाँ मैं पढ़ा रही हूँ, उनके लिए मैं मेहनत कर रही हूँ, ठीक है। आप लोग चाहते हो मैं आप लोगों के लिए और मेहनत करते जाऊँ तो आप लोग मुझे सपोर्ट करते जाइए, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्या लिखा है। तालाब पारिस्थितिक तंत्र के उपभोक्ता समुदाय को 66 से 75 शब्दों में समझाइए। कभी-कभी वहां पर शब्द दे देगा कि भाई साहब 66 से 75 शब्दों में खत्म कर दो, ठीक है। तो ये हम बात करेंगे कि तालाब का पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक लिखा है, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में उपस्थित जैविक घटकों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। क्वेश्चन एक ही शब्द चेंज हो गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब भी पारिस्थितिक तंत्र आएगा, तालाब का हो चाहे घास का हो चाहे आ, समुद्र का हो, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र को जब भी आप पढ़ते हो तो आप एकदम फ्लो चार्ट दिमाग में बैठा लो। कैसे, कोई भी आ जाए, मैं नहीं कह रही हूँ कि सिर्फ यही आएगा, मैं ये कह रही हूँ कि यदि किसी भी टॉपिक का पारिस्थितिक तंत्र आता है तो आप अपने दिमाग में एक फ्लो चार्ट दिमाग में बैठा करके रखोगे। कौन सा फ्लो चार्ट? पहला क्या चीज है कि पारिस्थितिक तंत्र में शब्द याद करना। यहाँ पर दिया है क्या, जैविक घटकों के बारे में पूछा, जैविक घटकों के बारे में और अजैविक घटकों के बारे में थोड़ा सा आपको नॉलेज होना चाहिए। क्या नॉलेज? सबसे पहले तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दो, क्या बोल रही हूँ उसको। पारिस्थितिक तंत्र जो होता है, पारिस्थितिक तंत्र जो होता है मुख्यतः इसके दो भाग हैं, यानी कि दो प्रकारों हम इसको डिवाइड करते हैं। एक होता है जैविक घटक और दूसरा होता है अजैविक घटक। जैसे मान लो जाए ये हमारा क्या है, पारिस्थितिक तंत्र है। इस, इसको दिमाग में बैठा के रखना ये फ्लो चार्ट को, क्योंकि आपको फ्लो चार्ट बनाना है, ठीक है। तो पारिस्थितिक तंत्र के क्या है, दो भाग। पहला क्या है बेटा, जैविक घटक। क्या है, जैविक घटक। दूसरा क्या है, अजैविक घटक, ठीक है, अजैविक घटक है। कोई दिक्कत नहीं है तो है, हम क्या करें, ठीक है। अब जैविक घटक के अंतर्गत क्या क्या चीजें आती है उसको मेंशन कर दो यही फ्लो चार्ट में, यहाँ पर ऐसा बनाकर यहाँ पर मेंशन कर दो। इसके तीन भाग, कौन कौन सा है? जैविक के उत्पादक है, यहीं पर लिख दो, उपभोक्ता है, यहीं पर लिख दो, और यहाँ पर लिख दो क्या? अपघटक। क्या है? अपघटक। तीन इसको पार्ट में डिवाइडेड कर दिए जैविक घटक को। उपभोक्ता की भी कितनी श्रेणियां हैं? तीन है, तो यहाँ पर इसको भी यहीं पर लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या है? प्राथमिक है, द्वितीयक है और तृतीयक है, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे चला गया है लेकिन मैं बोल रही हूँ, आप अपनी कॉपी में नोट करेंगे, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। इतना लिख करके आप रखोगे कि पारिस्थितिक तंत्र में ये चीजें आती है। अब आते हैं अजैविक घटक। तो अजैविक घटक में क्या क्या चीजें आएगा उसको भी यहीं पर मेंशन कर दो। क्या चीज है आपका? अकार्बनिक, कार्बनिक और तीसरा है जलवायु। एक फ्लो चार्ट ऐसा आप दिखा दो सबसे पहले एक डायग्राम में, ठीक है। जब भी एक चेक करने वाला जो चेकर होता है या टीचर जो होता है, जब चेक करता है तो जब इम्प्रेशन आपको देना है कि हाँ मैं सबसे अलग कर रहा हूँ, कुछ यूनिक कर रहा हूँ, तो आप एक फ्लो चार्ट में दिखा दो कि मुझे ये ये चीज़ें जो है समझाना है आपके तीन अंक के प्रश्न में, ठीक है। तो फ्लो चार्ट देख करके ही वो नंबर दे देगा, आगे वो चेक ही नहीं कर पाएगा कि लग रहा है कि हाँ बच्चा पढ़ा हुआ है, ठीक है, समझ आ रहा है नंबर कैसे पाते हैं, तो ये ऐसे देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा उसके बारे में हम बात करेंगे, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र के बारे में बात करेंगे, उपभोक्ता समुदाय को चाहे जैविक अपघटकों को संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो तालाब में क्या क्या चीज होता है सबसे पहले मुझे बताओ, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में क्या होगा? हम तालाब में उपस्थित जीवों का वातावरण के साथ और वातावरण का जीवों के साथ इंटरेक्शन देखने वाले हैं, किस प्रकार से होता है। तो हम इसको कितने कैटेगरी में बांटेंगे? भाई साहब जैविक घटक के बारे में पूछ दिया तो हम जैविक घटकों के बारे में पूरा डिस्क्राइब करेंगे, क्योंकि यहाँ पर अजैविक घटक के बारे में कोई डिस्कशन नहीं हुआ, ठीक है। तो हम यहाँ पर अजैविक घटकों के बारे में कोई बात नहीं करेंगे, ठीक। तो अब आते हैं हम जैविक घटक के बारे में। तो अब पारिस्थितिक तंत्र देखो क्या आंसर होता है। ये है एक तालाब का पारिस्थितिक तंत्र, और तालाब के पारिस्थितिक तंत्र को आप ध्यान से देखोगे क्या क्या चीजें दिखेगी बताओ। एक तो तालाब दिखेगा, तालाब के अगल बगल में ग्रीन प्लांट दिखेंगे, यहाँ पर खुद ही दिख रहा है, देखो यहाँ पर क्या क्या चीजें दिख रही हो, देखो हरे हरे पौधे दिख रहे हैं हमको, ठीक है। कुछ यहाँ पर बैक्टीरिया प्रोटोजोअन्स दिख रहे हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स दिख रहे हैं, दिख रहे हैं कि नहीं? देखो छोटी मछली दिख रही है, इसी तालाब में कहीं पर बड़ी मछली भी होंगी, बिल्कुल होंगी, है ना। और यहाँ पर मेंढक भी दिखाई दे रहा है, और क्या क्या चीजें दिखाई दे रहा है, यहाँ पर कुछ फंगी भी दिखाई दे रहा है। समझ आ रहा है कहने का मतलब मैं ये बताना चाह रही हूँ, जब भी हम किसी भी तालाब हो चाहे घास हो, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र को पढ़ते हैं तो हम उसको जैविक घटक के आधार पर, जैविक घटक में उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, तीन भागों में डिवाइडेड कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें बताओ मुझे इस तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक, उत्पादक क्या होगा? जो अपना भोजन खुद बनाने वाले उसको हम उत्पादक कह देते हैं, और उपभोक्ता जो दूसरे पर, दूसरे जीवों पर डिपेंड होते हैं उसको हम उपभोक्ता कह देते हैं। और अपघटक क्या होते हैं? जो मृत सड़े गले पदार्थों से अपना जी-, जीवन व्यतीत करते हैं। तो इसी को हम लोग बोलते हैं उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक कहते हैं। तो अब मुझे बताओ इसमें कोई, कोई कठिन चीज है क्या? ये तो अपने मन से लिख लोगे आप लोग, बताने की जरूरत है क्या? नहीं, ये तो ऐसे ही आपके दिमाग में इतना भर गया होगा कि बार बार मैं रिपीट कर दी हूँ, ये अपना भोजन बनाते सूर्य के प्रकाश में बना, इतना दिमाग में वो बैठ गया। और इसमें रटने वाला नहीं है, रटने वाला नहीं है, सिर्फ समझना है कि भाई साहब आपको पता है कि प्लांट बेचारा सूर्य के प्रकाश में तो बनाएगा, किसी और में बनाएगा क्या? चूल्हे में तो बनाएगा नहीं, है ना। तो ये रहा आपका। तो अब आपको क्या क्या चीजें देखना है ये देखो। सबसे पहले आप कितने भागों में डिवाइड कर दिए उसको, जैविक घटक को उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक में। उपभोक्ता की कितने कैटेगरी भाई साहब? प्राथमिक हो गया, द्वितीयक हो गया और तृतीयक हो गया। ये लिख करके खत्म करो। फिर आते हैं क्या, अब लिखने का तरीका समझो, एग्जाम्पल्स देखो कि क्या क्या होता है। मुझे लग रहा है लिखने का तरीका आप लोग को समझ आ गया होगा, हमको ये लिखना है, ये लिखना है, ये लिखना है, ठीक है। तो पहला आते हैं तालाब के पारिस्थितिक में आंसर राइटिंग कैसे करना है। तालाब एक सरल पारितंत्र होता है जिसके अंदर, जिसके अंदर उपभोक्ता वर्ग के जीव निम्नानुसार होते हैं। जरूरी नहीं है सिर्फ उपभोक्ता रहे, उत्पादक भी होते हैं, प्लांट भी तो होते हैं ना, तो आप लिख सकते हो उत्पादक और उपभोक्ता, ठीक है। चलो अब इसमें क्या क्या चीज हो गया, उत्पादक। अब उत्पादक क्या है भाई साहब, तो हमको पता है कि जितने जीव होते हैं, मतलब हरे प्लांट होते हैं, कुछ ऐसे जीवाणु जो होते हैं प्रकाश संश्लेषी का कार्य करते हैं, तो वो सारे इसमें आ जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे जीवाणु या ऐसे प्लांट जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं तो उसको उत्पादक कहते हैं। अब इसमें एग्जाम्पल्स आपको याद रखना है। घास के पारिस्थितिक तंत्र जब पढ़ते हो आप लोग तो वहां पर उत्पादक में हरे पौधे ले लेते हो, लेकिन यहां पर कुछ और चीजें आपको ऐड करनी पड़ेगी उत्पादक के अंतर्गत, जैसे कि समस्त हरे शैवाल, जीवाणु, प्रकाश संश्लेषी जीवाणु, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। बच्चे सब गलती कर देते हैं क्योंकि उन्हें ये तो पता है कि क्या होता है, लेकिन एग्जाम्पल्स में गलत गलत लिख देते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स वेरी इंपॉर्टेंट, अंडरलाइन मार के बकायदा सुंदर सा लिखोगे जरूर, ठीक है। शैवाल, समस्त हरे पेड़ पौधे इसमें आ गए भाई साहब। अब आते हैं उपभोक्ता, तीन कैटेगरी। पहला प्राथमिक, तो इसमें कैसे कैसे जीव आएंगे भाई साहब, जो शाकाहारी जंतु को खाएगा। अब शाकाहारी जंतु क्या, प्लवक, डैफिनिया, साइक्लोस, पैरामीशियम, अमीबा, ये सारे के सारे कैसे हैं, प्राथमिक उपभोक्ता। तो एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट करती हूँ, चाहे किसी भी तंत्र को पढ़ो, किसी भी तंत्र को पढ़ो, आपको मुख्य लिखना है क्या, एग्जाम्पल आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। एग्जाम्पल्स के बिना आपको नंबर नहीं मिल पाएगा क्योंकि इजी है चैप्टर, ठीक है। चलो इसके अलावा कुछ नितलस्थ जंतु जैसे अनेक प्रकार की मछलियां हैं, क्रस्टेशिया है, मोलस्क है, कीट है, भृंग आदि प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आता है। इतना लिखोगे, ठीक। अब आते हैं द्वितीयक की हम बात करें तो इसमें क्या आएगा, दूसरे में छोटी मछली आएगी और कीटों को खाने वाली बड़ी मछली आ जाएगी। अगर हम तृतीयक की बात करें तो द्वितीयक वाले को खाने वाला जो होगा वो आपका तृतीयक कहलाता है। तो इसमें क्या किया जाएगा भाई, सारस, बगुला, मांसाहारी जीव और बड़ी मछलियां जो इसमें ही आ जाती है। फिर आते हैं अपघटक का, तो हम बताएंगे वही कवक हमारा, वही फंगी जो उपस्थित था, है ना, एक्टिनोमाइसिटिस। तो ये सारे के सारे किस में आते हैं, अपघटक जो डिकम्पोज करने वाले। तो एग्जाम्पल को दिमाग में ऐसा ताला लगा के बांध दो, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, ये सारा का सारा आता है किस में, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में आता है। ये देखो, ये है डायफेनिया, ठीक है, नहीं दिख रहा है क्या, ये देखो मस्त दिख रहा है, ऐसा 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 डायफेनिया, आ, चिंग चिंग चंग, ठीक है, ये चिंग चोंग जैसे दिख रहा है ना, डायफेनिया है। ये पैरामीशियम दिखाई दे रहा है, ये अमीबा है, ठीक है। चलिए ये देखो छोटी मछली दिखाई दे रही है, इतनी सारी एकदम सुंदर सुंदर सी क्यूट क्यूट सी, पालोगे क्या बता लो भाई, ठीक है। चलो ये है आपका बड़ा बड़ा मछली, इतना डेंजर मछली ऐसा लग रहा खा ही लेगा मेरे को, है ना, दबोच लेगा, ठीक। तो ये है बड़ी मछली है जो कि छोटी मछलियों को खाती है। ये हमारा अपघटक है, अपघटक आ गया, तो ये कवक जगत का एक्टिनोमाइसिटिस है ना। तो ये सारे के सारे क्या हैं आपके तालाब के पारिस्थितिक तंत्र कहलाते हैं। तो I hope ये दो टॉपिक एकदम दिमाग में एकदम भर गया होगा कि जो जो मैं पढ़ा रही हूँ समझ आ रहा है, और समझ आता है तो जरूर कमेंट करा करें मुझे, ठीक है। तो चलो भाई आज के सेशन, फटाफट के सेशन में हमारा टॉपिक जो है, दो टॉपिक था वो खत्म हो चुका है, ठीक है। तो हमारे Unit 3 से 3 अंक के प्रश्न जो है, दो हमारा पार्ट खत्म हो चुका। एक आध और देखती हूँ, बनाती हूँ आप लोगों के लिए, आप लोग कमेंट जरूर करें बना दो करके, तो फिर मैं जरूर बनाऊंगी, ठीक है। आप लोग मुझे सपोर्ट करो पहले, तब तो मैं जाके आप लोग के लिए मेहनत कर पाऊंगी ना। तो चलिए भाई आज के सेशन हमारा खत्म होता है, यही मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।